हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में जानकारी देंगे एक मिनी पोर्टेबल room heater के संबंध में। क्या इसके फीचर हैं, क्या इसकी मैन्युफैक्चरिंग क्वालिटी है और क्या इसको यूज करना उचित है या नहीं। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अरविंद और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel microwave Nagal. Channel को यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा लेना। और यह देखिए दोस्तों, बहुत छोटा सा, देखने में भी बहुत प्यारा सा यह room heater हमको दिख रहा है। यह इसका ऑन ऑफ स्विच है और नीचे की तरफ यदि हम देख रहे हैं तो यह एक फैन लगा हुआ है। यह फैन यहाँ से यानी नीचे की तरफ से हवा को खींचता है और यहाँ से गर्म हवा एग्जिट करता है। इसके लिए अलग से कोई पावर सॉकेट लगाने की आवश्यकता नहीं है। जो हमारी फिटिंग में नॉर्मल 5-6 एम्पियर के सॉकेट होते हैं, स्विच होते हैं, उन्हीं के साथ इसको कनेक्ट करके हम चला सकते हैं। पहले इसका लोड, फीचर और इसकी heat आपको दिखाते हैं, फिर इसको अंदर से खोलकर भी आपको दिखाएंगे कि क्या इसमें फॉल्ट आ सकता है और क्या आप उसको दुरुस्त कर सकते हैं। इसमें डिस्प्ले देख रहे हैं हम, यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है 20, यानी इस समय इसका टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस सेट हो रहा है। टेम्परेचर को हम कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ से माइनस प्रेस करेंगे तो घटता जाएगा और प्लस प्रेस करेंगे तो बढ़ता जाएगा। और मैक्सिमम टेम्परेचर 32 तक ही जा रहा है, इससे ऊपर नहीं जाएगा। और मिनिमम टेम्परेचर 15 डिग्री सेल्सियस तक है। यह स्पीड के लिए है, हम इसको एक बार दबाएंगे तो यहाँ एल एल लिखा हुआ आ रहा है, यानी लो स्पीड हो गई। और यदि एक बार फिर से हम इसको दबाएंगे तो एच एच लिखा हुआ आया है। टाइमर से हम इसमें टाइम भी सेट कर सकते हैं, 12 घंटे तक का इसमें टाइम सेट हो सकता है। लोड मीटर में अभी हम देख रहे हैं कि केवल 4.6 वाट का लोड यह room heater दे रहा है। अभी इसका heater यानी इसका एलिमेंट चालू नहीं हुआ है, ऑन नहीं हुआ, केवल फैन चल रहा है। यह लोड केवल फैन का है। इसके एलिमेंट को ऑन करने के लिए यह जो टेम्परेचर इसमें हम 15 डिग्री सेल्सियस देख रहे हैं, इसको बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि इस समय यहाँ का टेम्परेचर 17 डिग्री सेल्सियस हो रहा है। तो हमने यहाँ के टेम्परेचर से भी इसका टेम्परेचर कम सेट कर रखा है, इसलिए heater नहीं चला है। तो इसके टेम्परेचर को हम बढ़ाते हैं और देखते हैं heater चालू होगा या नहीं। 25 डिग्री सेल्सियस हमने कर दिया है, 500 वाट के आसपास लोड आ गया है, इसका मतलब इसका heater चालू हो गया है। लोड धीरे-धीरे घट रहा है, यानी इस room heater में टेम्परेचर के हिसाब से लोड की एडजस्टिंग दी गई है और लगभग 340 वाट पर आकर लोड रुक गया है। और इस 340 वाट के लोड के साथ यदि हम इसकी heat कैपेसिटी देखें तो इस समय हम टेम्परेचर मीटर में देख रहे हैं कि 18 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर है और इसकी नोब को हम थोड़ी देर के लिए इसके सामने कर देते हैं।
और देखिए टेम्परेचर बढ़ने लगा है। तो इसका मतलब है कि heat कैपेसिटी इसकी अच्छी है 340 वाट के अकॉर्डिंग। 75 डिग्री टेम्परेचर इसने कर दिया है और heater और नोब के बीच में 2-3 इंच का फासला भी है। लोड वही 340 वाट है। स्पीड को हम लो करके देखते हैं और लो पोजीशन पर करने के बाद में यहाँ जो हवा यह फेंक रहा था वह भी कम हुई है और लोड भी 280 वाट हो गया है। यानी लो पर करेंगे तो 280 वाट चलेगा। इसका मतलब ये है कि लो पर करने पर जो heater का एलिमेंट है वह भी लोड कम दे रहा है और हवा भी कम हो गई है और वाट भी कम हुए हैं। और हाई पर करते ही वही 340 वाट का लोड है और स्पीड को लो पर करने पर लगभग 280 वाट का लोड है। 340 वाट या 280 वाट यह नॉर्मल लोड है, तो आप अपनी फिटिंग के किसी भी बोर्ड के किसी भी सॉकेट में इसको कनेक्ट करके यूज कर सकते हैं। काफ़ी गर्म हवा यह दे रहा है। तो जैसा कि आजकल बहुत अधिक सर्दी पड़ रही है, असहनीय ठंडक है, बुजुर्ग और बच्चों के लिए परेशानी पैदा करने वाली ठंडक है, तो ऐसे में अगर हम बड़ा heater नहीं लगा सकते, 800 वाट, 1000 वाट या 2000 वाट का heater अपनी फिटिंग में नहीं चला सकते, तो ऐसी कड़ाके की ठंड से बचने के लिए आप इस तरीके के room heater का यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इस छोटे से दिखने वाले हीट कन्वर्टर में और भी कई सारे फीचर हैं, हम आपको दिखाते हैं। जैसे इस समय यह रनिंग में है, 340 वाट का यह लोड दे रहा है। गलती से यदि इस पर हमारा कोई कपड़ा ढक जाता है या कोई और भी चीज़ ढक जाती है तो देखते हैं कि क्या यह बंद होगा या नहीं। लोड घटता जा रहा है और यह ऑफ हो गया। 4.7 वाट का लोड दे रहा है, यानी केवल इसका फैन चल रहा है, heater का एलिमेंट ऑफ हो गया है। अब इसको हटा लेते हैं और ऑटोमेटिक फिर से इसका heater चालू हो गया है। स्टार्टिंग में इसने साढ़े चार सौ वाट का लोड दिया है और लोड धीरे धीरे घट रहा है और घटते घटते वहीं 340 वाट के लोड पर आकर यह रुक जाता है। इसके नीचे की तरफ जो फैन लगा हुआ है इसको भी हम बंद करके देखते हैं। एग्जॉस्ट फैन के नीचे हमने कपड़ा लगा दिया है, देखते हैं बंद होता है या नहीं। और देखिए वही 4.5 वाट आ गया है, यानी केवल फैन चल रहा है, heater बंद हो गया है। तो यह कुछ सेफ्टी फीचर इसमें दिए गए हैं जो बहुत अच्छी बात है। यह ऑटोमेटिक ऑफ हो रहा है। और अब इसको ओपन करके भी आपको दिखाएंगे कि इसके अंदर पार्ट क्या लगे हुए हैं, इसकी मैन्युफैक्चरिंग क्वालिटी कैसी है। दो स्क्रू इधर यहाँ पर लगे हुए हैं और दो स्क्रू यहाँ पर लगे हुए हैं। यह चार स्क्रू खोलेंगे तो ओपन यह हो जाएगा। दोस्तों, यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना। और बिल्कुल आसानी से यह ओपन हो रहा है। ये देखिए, छोटे-छोटे दो सर्किट इसमें लगे हुए हैं। एक सर्किट यह है जिस पर चार पुश बटन लगे हुए हैं और एक यह डिस्प्ले लगा हुआ है। एक छोटी सी यह पीसीबी है। पीसीबी में कुछ कनेक्टर यहाँ पर लगे हुए हैं। एक हम रिले देख रहे हैं जिससे इसके heater को ऑन ऑफ कराया जा रहा है। बाकी बहुत कुछ इसमें ज़्यादा नहीं है। यह एक छोटा सा फैन लगा हुआ है, इसको खोल कर देखते हैं कितने वोल्ट और एम्पियर का है। यह डीसी का 12 वोल्ट का फैन है जो हम इन्वर्टर और चार्जर वगैरह में यूज करते हैं। इस प्रकार के फैन आसानी से मार्केट से मिल जाते हैं। और यहाँ अंदर देखिए, यह इसका एलिमेंट है जो heat होता है और फैन बाहर से हवा लेता है और इस एलिमेंट में से गुजारता है और यह एलिमेंट उस हवा को गर्म कर देता है। यह इसका सिंपल सा प्रोसीजर है। तो यदि बड़ा room heater यूज नहीं करना चाहते या आपकी फिटिंग बड़े room heater के लायक नहीं है तो आप इसको यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 300-400 रुपये का यह मार्केट से मिल जाता है। थोड़ी यदि अच्छी क्वालिटी इस क्वालिटी में जाएंगे तो 600-700 रुपये का ऑनलाइन भी यह आपको मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप घर बैठे अमेजोन से इसको मंगा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक करके कमेंट करना और शेयर कर देना। और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।